हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए Video में। और class 10th के स्टूडेंट्स, ये आपका जो लोकतांत्रिक राजनीति है उसका अंतिम चैप्टर होने वाला है नए सिलेबस के अनुसार। तो अच्छे से इसको पढ़ेंगे। आज हमारी पॉलिटी भी ख़त्म हो जाएगी, इससे पहले हमने ज्योग्राफी को फिनिश कर दिया था। तो जिन भी दोस्तों ने नहीं देखी है वो प्लेलिस्ट में जाइए, सामाजिक सोशल साइंस के लिए आपका अलग से प्लेलिस्ट बना हुआ है सोशल साइंस नाम से, तो वहाँ से आप इनको चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ सकते हो। तो चलिए इसको शुरू कर लेते हैं, इसमें हम क्या पढ़ेंगे दोस्तों। ये हमारा चैप्टर रहने वाला है लोकतंत्र के परिणाम। अभी हमने लोकतंत्र के बारे में बहुत कुछ जाना है, अब उसका ये अंतिम पड़ाव है और इसमें आपको ये बताएगा कि जो लोकतंत्र हैं, मतलब किसी भी देश में अगर लोकतांत्रिक शासन है, जनता का शासन है, या फिर जनता के जो प्रतिनिधि होते हैं वो शासन करते हैं, तो इनडायरेक्ट वे में तो वो जनता का ही शासन हो गया। तो वहाँ पर किस तरीके का शासन रहता है वही हमें यहाँ पर बताएगा। बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, लेकिन इसमें से 5 नंबर का क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो चलिए इसको शुरू कर लेते हैं। आ, इसमें सबसे पहले हमारा ये आ जाता है कि लोकतंत्र सबसे बेहतर क्यों है। भाई किसी भी देश में लोकतंत्र को अपनाया जाता है तो आखिर वहाँ पर इसकी ऐसी क्या खासियतें हैं लोकतंत्र की कि वहाँ पर लोकतंत्र को अपनाया जाता है। दोस्तों आपको बता दूं कि जो भी शासन व्यवस्थाएं होती हैं ना, मतलब किसी भी देश में जो शासन चलता है ना, वो उसके कई सारे प्रकार होते हैं। जैसे कहीं पर लोकतंत्र होता है, जहाँ पर क्या होता है जनता के अनुसार शासन चलता है, है ना, मतलब जनता जैसा चाहती है वैसा ही होता है। कहीं पर क्या होता है राजशाही शासन होता है। राजशाही में क्या होता है, जो वहाँ का राजा होता है ना वो ही होता है, वहाँ पर जनता की कोई भी भागीदारी वहाँ पर नहीं ली जाती, है ना। तो राजा होता है, फिर उसका बेटा, जैसे मान लो उसकी मृत्यु हो गई तो फिर उसका बेटा बनेगा, इस तरीके से वहाँ पर शासन होता है। कहीं पर तानाशाही होती है जहाँ पर आ, कुछ भी जो व्यक्ति है वो, जैसे मान लो जैसे अपनी उत्तरी कोरिया वगैरह है, वहाँ पर क्या होता है कि आ, जिस वे व्यक्ति में ज़्यादातर ताकत होती है, जिसके पास ज़्यादा पैसा होता है, वो जो है जो भी वहाँ का शासक होता है उसको हटा के वो खुद बैठ जाता है और फिर उसी के अनुसार शासन चलता है, वहाँ कोई चुनाव वगैरह नहीं होता। इस तरीके से कई सारी शासन व्यवस्थाएं होती हैं। तो उनमें ही जो लोकतंत्र है ना वो भी एक शासन व्यवस्था है, जहाँ पर जनता या तो स्वयं शासन करती है या फिर कोई बड़ा देश है या जनता डायरेक्ट वे में नहीं करना चाहती तो फिर वहाँ पर वो अपने जो है लोगों को चुनकर या जिनको हम प्रतिनिधि बोलते हैं, नेता बोलते हैं, उनको उनके द्वारा वो शासन करती हैं। तो ये जो लोकतंत्र है ना, इसकी क्या विशेषताएं हैं वो आपसे पूछता है और यही इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 5 नंबर का बनता है कि लोकतंत्र सबसे बेहतर क्यों है, कारण बताइए। तो वहाँ पर आपको ये कारण बताने होंगे। चलिए एक एक करके इनको पढ़ते हैं। पहला कारण सबसे यहाँ पर आ जाता है कि नागरिकों में समानता को बढ़ावा देता है। देखो जहाँ पर भी लोकतंत्र होता है ना, वहाँ पर क्या होता है कि वो लोग जो सभी लोग होते हैं ना, वहाँ के सभी जो जनता होती है उनको समान भाव से देखता है। अब क्यों देखता है? क्योंकि अगर मान लो समान भाव से नहीं देखेगा तो उनको पता है अगर मैंने जैसे मान लो कहीं पर जो है 3 जातियाँ रहती हैं, कितनी जातियाँ रहती हैं, मतलब 3 धर्म के लोग रहते हैं। अब मान लो किसी नेता ने या किसी पार्टी ने एक ही धर्म को लोगों को जो है बढ़ावा दिया बढ़ावा दिया और दो जो धर्म के लोग हैं उनको नेगलेक्ट किया, मतलब इनको जो है क्या बोलते हैं इनको नज़रअंदाज किया, तो बताओ ये अगले चुनावों में जीत पाएगा क्या? नहीं जीत पाएगा, क्योंकि इसको सभी को साथ लेकर चलना पड़ेगा, है ना भाई। इसको तो ज़्यादा से ज़्यादा वोट चाहिए ना, तो ये क्या करेगा कि सभी को साथ लेकर चलेगा। तो एक तो इसका ये फ़ायदा हो गया कि जो लोकतांत्रिक जो भी देश होते हैं, जहाँ पर भी शासन होता है, वहाँ पर सभी को समान समझा जाता है। वैसे भी अपना जो ये है संविधान है, इसमें भी समानता के अधिकार दिए गए हैं आपको कि जो है कोई भी व्यक्ति किसी के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं कर सकता। तो लोकतंत्र में ये सबसे अच्छी बात है कि इसमें सभी को समान समझा जाता है। आज आप ही देख लो, आपकी जो स्कूल हैं, क्या वहाँ पर सभी अमीर के बच्चे ही पढ़ते हैं क्या? गरीब के बच्चे भी पढ़ते हैं ना। सबसे गरीब होगा वो भी पढ़ेगा, सबसे अमीर होगा वो भी पढ़ेगा, है ना। जिसको सबसे बड़ा मतलब ये समझा जाता है, आ, क्या बोलते हैं, आ, जाति समझी जाती है, वो भी पढ़ती हैं, और सबसे नीचे समझी जाती हैं, हालांकि कोई बड़ा मतलब छोटा बड़ा नहीं होता, लेकिन वो भी पढ़ते हैं ना। इसका मतलब क्या है, अपने यहाँ पर समानता है। और अब यहाँ अपने यहाँ पर समानता क्यों है? क्योंकि अपने यहाँ पर लोकतंत्र है। तो सबसे खासियत बात ये होती है इसकी कि इसमें समानता होती है। अब सोचो समानता नहीं होती तो आ, हो सकता था, जैसे मान लो अंग्रेजों के टाइम का मान लो, उसमें समानता नहीं थी, उसमें क्या होता था, जो अमीर अमीर लोग होते थे ना वही स्कूलों में जाते थे, और फिर दूसरी तरफ जातियों के आधार पर जो बड़ी जातियों समझी जाती थी ना वही जाते थे, तो वहाँ पर समानता नहीं थी। तो वहाँ पर जो कंडीशन थी ना वो कितनी ख़राब थी। इसीलिए जहाँ पर लोकतंत्र होता है वहाँ पर ही जो है ये समानता देखने को मिलती है। तो सबसे खासियत, सबसे जो खास बात है इसकी ये हो जाएगी। दूसरी खास बात इसकी है कि व्यक्ति की गरिमा को बढ़ावा देता है। व्यक्ति की गरिमा को बढ़ाता है का मतलब है, जैसे मान लो आप भी जो है, जैसे मान लो अपने यहाँ पर लोकतंत्र है ही सही है ना, तो आप स्कूल में गए, अब स्कूल में जो है आप सभी की जो है क्या क्या होती हैं, एक ही यूनिफॉर्म होती हैं, ऐसा तो नहीं है ना। अब देखो ये एक यूनिफॉर्म करने के पीछे का क्या मतलब है, इसके पीछे का ये कारण है कि भाई जैसे मान लो स्कूल है ना, अब वहाँ पर तो यार गरीब के बच्चे भी आएंगे, वहाँ पर अमीर के बच्चे भी आएंगे। अब मान लो जो अमीर के बच्चे हैं वो तो रोज़ नई नई ड्रेस है, मतलब नए नए कपड़े ये पहन के आएंगे। अब मान लो जो गरीब के बच्चे हैं हमारे जैसे, वो तो बेचारे जो हैं उनके तो मतलब साल में एक दो बार ही कपड़े आते हैं, तो वो तो बेचारे मुश्किल से नए नए कपड़े कहाँ से पहन कर जाएंगे। तो बताओ उनके मन में थोड़ा सा आएगा ना कि यार मैं मतलब मैं गरीब हूँ वगैरह वगैरह, है ना। तो मतलब उसकी जो गरिमा है ना, मतलब उसका जो आ, मतलब क्या बोलते हैं, उसका व्यक्तित्व है या फिर उसकी भी जो इज्जत है ना एक तरीके से, वो बेचारे की अपने मन में ही डाउ मतलब कम हो जाएगी कि यार मतलब मेरे साथ तो एक तरीके से उसको थोड़ा सा बुरा फील होगा होगा ना। तो इसीलिए लोकतंत्र जो होता है ना वहाँ पर इसके लिए ये किया जाता है कि जैसे मान लो जो भी सरकारी संस्थान है, सरकारी जो भी मतलब ये है ना स्कूल हो गया, कॉलेज हो गया, वहाँ पर एक जैसी ड्रेस चलाई जाती है, ताकि चाहे गरीब हो अमीर हो, सभी एक जैसी ड्रेस पहन कर आए, ताकि सभी को लगे कि हाँ यार हम सभी बराबर हैं, है ना। वरना देखो अगर अलग अलग कर देते तो फिर लगता है यार कि यार ये तो बहुत ही अमीर हैं, है ना। फिर उसके साथ में मतलब बात करने में भी थोड़ी सा संकोच पैदा होता। इसीलिए जो है कि ये जो लोकतंत्र है इसमें व्यक्ति की गरिमा को ये बढ़ाता है ना, सभी व्यक्तियों को एक तरीके से सम्मान देता है, तो ये भी इसकी खासियत हो जाती है।
अगला है इसमें फैसलों की, फैसलों में बेहतर, बेहतर तरीके से इसमें फैसले लिए जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ, जैसे मान लो तानाशाही है कहीं पर, जहाँ पर एक ही व्यक्ति जो है अपनी मनमर्जी चलाता है। अब मान लो उसको कोई फैसला लेना हो, जैसे मान लो उसको लगा कि यार आज ना पैसे कम पड़ गए अपने खजाने में, तो उसने कहा कि भाई ये जो भी सामान है वो इतने महंगे हो जाएंगे, और उसने महंगे कर दिए। और भाई साहब जनता विरोध करने लगी, जनता खूब सारा विरोध किया और उसको शासन से हटा दिया। या फिर मान लो जनता शासन विरोध ही नहीं कर पाई, वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, तो फिर क्या होगा, वहाँ पर जो है लोग खुश ही नहीं रह पाएंगे। लेकिन जो लोकतंत्र होता है ना, इसमें कोई भी फैसला लिया जाता है तो वो कैसे लिया जाता है, पहले तो जो भी मतलब हमने पढ़ाई था कि किस तरीके से फैसले लिए जाते हैं, तो उसमें क्या होता है कि सबसे पहले तो ड्राफ्ट तैयार करेंगे, भाई ये जो है ना ये आगे नियम बनाना है हमें, फिर उसको संसद में ले जाएंगे और फिर हमारे जो भी प्रतिनिधि ना, हम सभी के पूरे भारत के ही, और वो जो प्रतिनिधि हैं मतलब हमारे नेता, सिंपल भाषा में कह लो, वो सभी उनमें डिस्कस करेंगे और उसके बाद वो फैसला लिया जाएगा। तो मतलब काफ़ी लंबी प्रक्रिया के बाद में कोई कहता है कि अच्छा है इसमें से ये चीज़ें हटानी चाहिए, ये चीज़ें जोड़नी चाहिए, लोगों को ये दिक्कतें आ सकती हैं, मतलब काफ़ी विचार विमर्श करके फैसले लिए जाते हैं। तो इसलिए जो लोकतंत्र है ना, जो भी फैसला इसमें निकल कर आता है वो बड़े ही जो है छानबीन के बाद इस तरीके से आता है। जबकि जो दूसरे शासन है उनमें तो उनकी मर्जी है, एक ही व्यक्ति का शासन होता है वहाँ पर, तो उन्होंने जैसा कहा वैसा ही हो जाएगा, है ना। तो ये भी इसकी खासियत बात है, मतलब इसकी खासियत है। अगला इसमें आ जाता है टकरावों को टालने संभालने का तरीका देता है। इसका मतलब ये है, जैसे मान लो लोकतंत्र हुआ है ना, अब इसमें क्या हुआ, अपने किसान आंदोलन के, किसान जो बिल आए थे उनकी बात कर लेते हैं। सरकार ने किसान बिल लाए, है ना, सरकार के द्वारा किसान बिल लाए गए। अब सरकार किसान बिल लाई और उन्होंने कहा कि ये बहुत अच्छे हैं वगैरह वगैरह, किसानों से कहा, और उन्होंने जो है ज़बरदस्ती उनको लागू कर दिया। अब लोगों ने कहा किसानों ने कि नहीं ये तो हमारे लिए ख़राब है, ये तो हमारे खिलाफ होंगे, हमारे लिए अच्छे नहीं है। अब लोगों ने, अब लोग तो कर रहे हैं अच्छे हैं, सरकार कर रही है बुरे नहीं है, मतलब सॉरी लोग तो कर रहे हैं अच्छे नहीं है, मतलब किसान हमारे, और जो सरकार है वो कर रही है नहीं बहुत अच्छे हैं। तो अब दोनों में टकराव हो गया ना। अब दो, अब जो लोकतांत्रिक हैं इसमें क्या होता है, ये क्या कर रहा है, इनको संभालने का तरीका है। तो जो ये सरकार है वो पीछे हट गई और उनको जो है खारिज कर दिया वापस किसान बिलों को, किसान कानूनों को, और जो है एक तरीके से ये स्थिति सुलझ गई, सुलझ गई ना। अब इसकी जगह क्या होता, यही विरोध जो है दूसरे देशों में, मतलब दूसरे जो शासन होते हैं, जैसे राजा वाला जो शासन होता है जिसको राजशाही बोलते हैं, अगर वहाँ पर हो जाता तो क्या होता, राजा जो है उनको जो भी विरोध करता उनको सज़ा दे देता और फिर लोग जो है कुछ भी नहीं कर सकते थे। लेकिन लोकतंत्र में ऐसा नहीं हो, नहीं होता। अगर विरोध हो जाता है तो फिर सरकार को पीछे हटना पड़ता है, क्योंकि आपको बताएं जन हमारा जो शासन है लोकतंत्र है वो है लोगों का शासन, मतलब लोग जैसा चाहेंगे वैसा ही होगा, ठीक है ना। तो ये भी इसमें एक आ, क्या बोलते हैं इसका फ़ायदा है कि इसमें अगर विरोध हो जाता है तो फिर उसको जो है इसमें सुलझाने का मौका है, मतलब इसमें जो है।
उस विवाद को सुलझाने के लिए माहौल होता है, है ना, संस्थाएं होती है, या फिर ज़्यादा ही मामला बिगड़ गया तो अपने जो कोर्ट वगैरह बने हुए हैं ना, न्यायालय, वहाँ पर चले जाओ, वहाँ पर भी जो है आपको जो है न्याय मिल जाएगा। तो ये भी इसकी एक खासियत होती है। अगला है इसमें गलतियों को सुधारने की गुंजाइश होती है। ये भी होता है ना, जैसे मान लो आ, कोई भी जो सरकार है वो गलती करती है तो उसको सुधारने की गुंजाइश होती है इसमें कि भाई जैसे मान लो वही किसान बिल वाला ले लेते हैं, अगर सरकार किसान बिल लाई, अब ये जो भी अब इनको पता है कि भाई लोग तो इसका विरोध कर रहे हैं, तो अब ये जो है आगे जो भी मान लो किसान बिल लाती है तो उनमें ऐसे जो है ये नियमों को लाएगी जो जनता को फ़ायदा पहुंचाएंगे, जिनको जनता मानेगी। तो आगे इसमें अभी तो इन्होंने गलती कर दी, लेकिन जब लोगों ने विरोध किया तो अब क्या करेगी, अगर ये नए लाएगी ना तो उनमें सुधार करके लाएगी, है ना। तो ये इसमें अगर गलती कर दी है ना किसी ने तो इसमें सुधारने की जो है संभावना होती है। जबकि लोग जो दूसरे शासन होते हैं उनमें ऐसा नहीं होता, लाए बिल, लोगों ने विरोध किया, कोई दिक्कत नहीं, वो ज़बरदस्ती जो है उनको लागू कर देते हैं, तो वहाँ पर सुधारने की कोई जो है सुधार की कोई भी जो है संभावना नहीं होती। तो ये लोकतंत्र के बेहतर होने के क्या है प्रमाण है कि लोकतंत्र आखिर और जो शासन व्यवस्थाएँ होती हैं उनसे बेहतर क्यों होता है। पाँच नंबर का क्वेश्चन आता है, इनको आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। डायरेक्ट आपकी किताब में ऐसे ही पॉइंट दे रखे थे, लेकिन मैंने इनको अच्छे से समझा दिया। अब आगे आते हैं लोकतंत्र के और भी कई सारे गुण हैं जो बड़े बड़े पॉइंटों में आपको दे रखे हैं। उनमें से पहला पॉइंट है कि ये ये जो लोकतंत्र होता है ना, मतलब इस ये जो चैप्टर है उसमें आपके लोकतंत्र के बारे में बता रखा है कि लोकतंत्र जो है मतलब इसकी विशेषताएं बता रखी हैं, क्या क्या लोकतंत्र में क्या क्या होता है। इससे आपकी जो लोकतंत्र की समझ है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी, मतलब लोकतंत्र के बारे में आप और भी ज़्यादा अच्छी तरीके से जान जाओगे। अब यहाँ पर एक एक जो अब इनमें से क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, इनमें से क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं जैसे ये ना एक एक पॉइंट आपसे पूछता है वहाँ पर कि लोकतंत्र में उत्तरदायी, जिम्मेदार और जो है वेबसाइट कैसे लिख गया भाई ये, और जो है मतलब उत्तरदायी, जिम्मेदार और एक तरीके से दूसरा क्या था, हाँ मतलब यही मान लो भाई, तो उत्तरदायी जिम्मेदार सरकार होती है, है ना। तो अब इसको समझाइए आप, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि उत्तरदायी जिम्मेदार सरकार होती है लोकतंत्र में, आप इसको समझाइए। तो कैसे लिखोगे, देखो यहाँ पर पहला अपना है उत्तरदायी जिम्मेदार सरकार होती है। इसका मतलब ये है कि भाई जो भी ये लोकतंत्र होता है ना, इसमें सरकार उत्तरदायी होती है। उत्तरदायी का मतलब क्या हुआ, मतलब सरकार कोई भी काम करती है ना तो अगर जनता उससे पूछती है तो उनको उत्तर देना होता है प्रत्येक काम का कि उन्होंने ये काम क्यों किया, है ना। जैसे मान लो वो कोई भी कानून बनाया उन्होंने, तो जनता पूछ सकती है कि ये हमारे लिए अच्छा है, हमारे लिए नहीं है, या फिर ये आपने क्यों बनाया वगैरह वगैरह। जबकि जो दूसरे शासन होते हैं वहाँ पर किसी की हिम्मत नहीं होती कि वो जो सरकार होती है ना उनसे पूछ लें कि भाई आपने ये क्यों बनाया, नहीं, उनको कुछ भी बोलने का वो अधिकार ही नहीं होता। उनकी शासकों की जो वहाँ के राजा होते हैं या वहाँ के जो भी नेता होते हैं उनकी जैसी मर्जी है वो वैसा ही करते हैं, है ना। लोगों से उनको राय लेने की ज़रूरत नहीं है। जबकि यहाँ पर सरकार कोई भी काम करेगी तो उनको जवाब देना पड़ेगा कि जो है उन्होंने ये क्यों किया, इस तरीके से अगर पूछता है तो कोई, मतलब जनता अगर ज़्यादा ही पूछती है तो। उसी के साथ ही इसका दूसरा भी माध्यम है, भाई हमारे जो चुने हुए नेता है ना वो कहाँ पर बैठते हैं, संसद में। तो जो संसद है ना वो तो उनसे पूछती ही रहती है।
रोज़ जो है उनका क्या बोलते हैं वहाँ पर मीटिंग होती है एक तरीके से, जिसको हम अधिवेशन बोलते हैं। तो वो जो अधिवेशन होता है वहाँ पर वो जो भी मंत्री वगैरह होते हैं ना वो आते हैं, जो जो भी कानून वगैरह लेकर आते हैं ना वो, तो वो मंत्री भी बैठते हैं। अब हमारे जो चुने हुए नेता हैं वो उनसे प्रश्न पूछते हैं कि बताओ ये जो नियम है इनसे तो ये दिक्कतें होंगी, आपने ये लागू क्यों कर दिया, आपने ऐसा क्यों कर दिया। इस तरीके से जो है उनको जवाब देना होता है और ऐसा हल्के में नहीं ले सकते, वो उनको जवाब देना ही पड़ेगा। तो इनडायरेक्ट वे में हम नहीं तो पूछा ना भाई, वहाँ पर कौन पूछ रहा है, हमारे द्वारा जो चुने गए प्रतिनिधि हैं वही पूछ रहे हैं, है ना। तो इसका मतलब ये हो गया ना कि हम ही पूछ रहे हैं, क्योंकि हम एक एक करके तो वहाँ पर जा नहीं सकते, है ना। वरना फिर तो मान लो कोई नेता ने कानून बनाया, अब हम एक एक करके जाएँ उनसे पूछने तो पूरे जो है उसकी ज़िंदगी निकल जाए उस नेता की, अगर एक एक करके कितनी सारी जनसंख्या है, है ना। तो इसी तरीके से हमारे जो चुने हुए प्रतिनिधि ना वो उनसे पूछते हैं कि बताओ भाई आपने ये कानून क्यों बनाया, आपने इसमें तो ये गलतियाँ हैं, इससे तो जनता का ये नुकसान होगा वगैरह वगैरह। उसी के साथ ही फिर मीडिया भी पूछ लेती है। आपने देखा होगा ना इंटरव्यू में इनमें कोई भी नेता जा रहा होता है कि सर ये किसान का ये जो कानून है वो क्यों लाए वगैरह वगैरह, इससे जनता का ये होगा, सर ये बांध क्यों बना रहे हैं, सर ये काम क्यों कर रहे हैं, सर नोटबंदी क्यों कर दी। आपने देखा होगा ना कई सारे मीडिया में जैसे नोटबंदी हुआ है, है ना, तो उस उसके बाद कितने जो इंटरव्यू वगैरह लिए जाते हैं कि ये नोटबंद क्यों किए गए, है ना, इनसे जनता को ये हो रहा है वो हो रहा है। तो इसलिए जनता, ये जो लोकतांत्रिक शासन होता है इसमें जनता को जो है एक एक बात का जो है स्पष्टीकरण करना होता है न, जो भी हमारे सरकार होती है ना उनको। तो इसलिए कहते हैं हम इनको उत्तरदायी और लोकतंत्र में उत्तरदायी और जिम्मेदार सरकार होती है। जिम्मेदार का मतलब भी यही है कि भाई वो कोई भी काम करते हैं ना तो उनको जिम्मेदारी के साथ करते हैं कि भाई उनसे कोई नुकसान होगा तो फिर आप देख लेना, आपको जो है हटा दिया जाएगा सरकार से। इस, इस तरीके से वो जिम्मेदार सरकार होती है। जबकि दूसरे शासन उनमें कोई जिम्मेदारी नहीं होती। अगर उन्होंने कोई कानून बनाया उससे जनता का नुकसान, जैसे मान लो उन्होंने कोई पुल ही बनाया है ना, क्या बनाया उन्होंने, सो एक नदी पर बड़ा पुल बना दिया, उस पर लोग जा रहे हैं और जो है वो अच्छा नहीं बना, वो टूट गया, कई सारे लोग उसमें मर गए। तो अब सरकार से कोई पूछ नहीं सकता वहाँ पर कि ये पुल तो आपने और ख़राब बनाया था वगैरह, नहीं, कोई कुछ भी नहीं कर सकता। जबकि लोकतंत्र में ऐसा होता है ना, जैसे मान लो अभी ट्रेन हादसा हुआ है उड़ीसा में, तो वहाँ पर कई सारे लोगों की जो ये जान गई है। अब जो है वो जो भी हमारे रेल के जो भी मंत्री हैं उनसे सवाल कर रहे हैं कि भाई आपने ये जो पटरी हैं उनकी व्यवस्था अच्छे से क्यों नहीं की, इसके जो है बचाने के लिए आपने अच्छा काम क्यों नहीं किया वगैरह वगैरह, कई सारी सुविधाएँ क्यों नहीं दी। तो ये पूछ रहे हैं क्यों, क्योंकि वो जिम्मेदार हैं, इसलिए पूरी जो जिम्मेदारी है वो उन्हीं के ऊपर है। दूसरा पॉइंट इसमें आ जाता है आर्थिक समृद्धि और विकास। भाई ये जो लोकतंत्र होता है ना, इसमें हमारी जो सरकारें होती है वो लोगों के लिए कई सारी योजनाएं जो हैं लाती हैं। किसके लिए? आर्थिक समृद्धि के लिए, लोगों का आर्थिक विकास करने के लिए। आपने भी तो देखा होगा ना कि कितनी सारी जो है योजनाएं चल रही है। जैसे अपने स्कूल के माध्यम से ही समझ लो, अपने लिए लैपटॉप, साइकिल है ना, उसके साथ ही कई सारी जो बालिकाएँ होती हैं उनको इंदिरा प्रियदर्शनी, उसके साथ ही गार्गी पुरस्कार, कितनी सारी योजनाएँ हैं, है ना। और दूसरी समाज के लिए जैसे अपने।
राजस्थान की बात करें तो अभी कुछ दिनों पहले जो रात कैंप लगे थे उनमें फ्री बिजली, है ना, और क्या क्या था, गैस सिलेंडर जो होता है अपना वो आधे आधे रेट उसकी कर दी है, है ना, उसके साथ ही राशन मिलता है। तो कई सारी जो हैं ये क्या कर दी हैं सरकार के द्वारा योजनाएं चलाई जाती हैं। तो यही बात कर रहे हैं आर्थिक समृद्धि और विकास, और ये किसमें संभव है, लोकतंत्र में। अब मान लो कहीं पर किसी राजा का शासन है, किसी व्यक्ति का शासन है, तानाशाही जिसको बोलते हैं हम, तो उसका शासन है तो उसकी मर्जी है वो चलाए ना चलाए, उसको जनता से क्या मतलब भाई, वो तो वैसे भी जो है किसी शासक को हरा के और शासक बनाए तो उसका कोई, उसको जनता ने थोड़ा ना बनाया है, तो वो अपनी मर्जी वहाँ पर चलाता है। जबकि जो लोकतंत्र होता है इसमें जनता की भलाई के लिए कई सारी योजनाएं चलाई जाती हैं, उन्हीं को जो है आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। दोस्त तीसरा अपना आ जाता है लोकतंत्र के गुणों में कि यहाँ पर समानता और गरीबी में कमी के लिए ये सरकारें काम करती हैं। तो इसमें भी वही बात है भाई, इसमें तो सभी लोगों को समान समझा जाता है, है ना। तो समानता के लिए जैसे अब अभी देख लो आप, हमारे जो कानून है उसमें ये बना हुआ है ना कि भाई सभी को समान समझा जाएगा, चाहे वो किसी भी जाति का हो, महिला हो, पुरुष हो, अमीर हो, गरीब हो, है ना, किसी भी धर्म से हो, सभी को जो है समान समझा जाएगा। ये किसमें है, लोकतंत्र में। दूसरा, गरीबी में जो है कमी की जाती है, वही गरीबी को हटाने के लिए हमारे जो इंदिरा गांधी जी हैं उन्होंने तो नारा भी दिया था गरीबी हटाओ। उसी के साथ ही गरीबी हटाने के लिए कितनी सारी योजनाएं जो हैं गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जाती है। तो ये किस शासन में संभव होता है, ये जो लोकतंत्र होता है ना उसी में ये संभव हो पाता है। तो गरीबी हटाने के लिए भी जो सरकार है वो कई सारी योजनाएं लेकर आती है, है ना, कई सारे रोजगार उपलब्ध नौकरियां देती हैं। किस लिए दे रही है, गरीबी हटाने के लिए तो दे रही है ना। अब मान लो तानाशाही जो शासन है वहाँ पर जरूरी नहीं है पैसे दो, ज़बरदस्ती भी वहाँ पर काम करवाए जाते हैं, है ना, क्योंकि उनकी मर्जी है। तो लेकिन लोकतंत्र में ऐसा नहीं है, आप अगर काम करते हो तो आपको सैलरी वगैरह दी जाती है। जैसे आपने अपना मान लो जो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम है ना, मतलब जिसको मनरेगा बोलते हैं हम, तो ये क्यों चलाया जा रहा है, गरीबी हटाने के लिए, ताकि लोगों को जो है काम मिल सके, है ना। तो इसीलिए ये अगला पॉइंट इसमें कहा गया है कि गरीबी को कम करने के लिए सभी को सभी में समानता लाने के लिए भी लोकतंत्र में काम किया जाता है। अगला यहाँ पर पॉइंट आ जाता है सामाजिक विविधता में सामंजस्य। भाई हमारे समाज में विविधता है, विविधता का मतलब है कि अलग अलग जातियाँ रहती हैं, है ना, धर्म वाले लोग रहते हैं, महिला पुरुष रहते हैं, अमीर गरीब रहते हैं, है ना। तो ये सभी अलग अलग प्रकार के जो हैं, अलग अलग भाषा बोलने वाले लोग रहते हैं, अलग अलग क्षेत्रों के लोग रहते हैं। तो इसमें जो है सभी के बीच में सामंजस्य बैठाया जाता है। क्यों? सामंजस्य का मतलब है कि भाई जो अलग अलग प्रकार के जो लोग रहते हैं ना, इनमें लड़ाई हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है। भाई जैसे मान लो कोई भी धर्मों को लेकर नहीं होती क्या, धर्मों को लेकर होती है भाई। धर्म हमारे भारत में धर्मों को तो छोड़ो, जातियों को लेकर लड़ाई होती है। अब कोई ये जाति कहेगी कि मैं बड़ा, है ना, और दूसरी जाति कहेगी नहीं हमारी जाति बड़ी है, हमारी जाति में ये वो, है ना, इस तरीके से लड़ाइयाँ चलती रहती है ना। तो लोकतंत्र का काम है कि भाई सभी को साथ लेकर चलें। लड़ाइयाँ अगर ऐसी हो जाती हैं जातियों में, धर्मों में, है ना, महिला पुरुष में इस तरीके से अगर इनमें भेदभाव होता है या इनमें जो भी झगड़े हो जाते हैं, मनमुटाव हो जाता है, तो सभी को जो है ये अच्छे से उनको व्यवस्थित करें, मतलब किसी भी तरीके से। जैसे मान लो पहले क्या होता, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो भाषा के आधार पर जो है क्या हुआ, लड़ाइयाँ होती थी वो पहले। तो हमारे देश के जो लोग थे उन्होंने क्या किया, भाषा के भाई इतनी सारी जो भाषाएँ बोलने वाले लोग हैं ना, आप इधर रह जाओ यार, ये दूसरी भाषा जो बोलने वाले लोग हैं ये इधर रह जाएंगे, ताकि इनमें लड़ाइयाँ ही नहीं होगी। तो एक तरीके से जो भी विविधताएँ अगर हमें देखने को मिलती है, चाहे भाषा के आधार पर, है ना, किसी के भी आधार पर, तो फिर उनमें जो है उनको आ, उनका सॉल्यूशन जो है लोकतंत्र में होता है। किसी के भी आधार पर, चाहे उनको जो है न्यायालय के द्वारा ये सुलझाएंगे, चाहे उनका बंटवारा करके उनको सुलझा देंगे, किसी भी प्रकार से उनमें सामंजस्य स्थापित किया जाता है कि भाई अपना जो देश है उसमें सभी जो है मिलजुल कर रहो, किसी को भी जो है लड़ने झगड़ने की ज़रूरत नहीं है। अगला इसका यहाँ पर आ जाता है नागरिकों की गरिमा और आज़ादी। इसमें वापस वही पॉइंट आ गया भाई, इसमें जो है नागरिकों की, अब प्रत्येक जो व्यक्ति हैं, चाहे वो कितना भी गरीब हो, प्रत्येक व्यक्ति का जो है महत्व समझा जाता है कि इसका भी कुछ ना कुछ महत्व है, और सभी को जो है उसकी भी मतलब उसको भी गौरवान्वित महसूस करवाया जाता है। जैसे अभी मैंने स्कूल ड्रेस वाला का जो है उदाहरण देकर बताया था ना, तो वही इसमें बात है। और दूसरा इसमें है आज़ादी, भाई सभी लोगों को कुछ भी करने की, कुछ भी करने का मतलब है अच्छे काम, है ना, जिससे दूसरे जो लोग हैं उनकी ज़िंदगी में प्रभाव ना पड़े, है ना। ऐसा नहीं है कि भाई जैसे मान लो आ, कोई कह देगा कि मुझे तो कहीं पर भी घूमने की आज़ादी है, मैं कहीं पर भी भारत में घूम सकता हूँ। बिल्कुल घूम सकते हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप ज़बरदस्ती किसी के घर में जा रहे हो और वहाँ पर कर रहे हो कि भाई भारत है, मैं तो कहीं पर भी घूम सकता हूँ, मैं यहीं पर रहूँगा आज, ऐसा थोड़ी ना होता है, नहीं होता ना। तो इसीलिए आपको आज़ादी है, लेकिन उससे दूसरे जो लोग हैं उनका नुकसान नहीं होना चाहिए। तो ये भी लोकतंत्र का गुण हो जाता है कि इसमें क्या होता है, सभी को आज़ादी होती है आ, कुछ भी करने की। कुछ भी करने का मतलब भी वही है कि भाई आप कुछ भी करो लेकिन उससे दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। तो ये आपके लोकतंत्र के गुण हो जाते हैं। और यहीं पर जो आपका चैप्टर है बहुत ही छोटा सा था, बस यही था आपका चैप्टर, इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा बताया नहीं है, है ना। तो इसमें ये जो पॉइंट बताए इनको अच्छे से समझ लेना, और यही आपके चैप्टर में पूरा बताया गया है। अब मिलते हैं एक नई किताब के साथ, नई किताब का नया अध्याय पढ़ेंगे कल से। तब तक के लिए आप जो भी पढ़ाए हैं उनको अच्छे से पढ़ते रहिए, और हाँ अपना ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उसी के साथ ही उसमें आपको नोट्स वगैरह हमने दे दिए हैं, चाहे प्रिंटेड लो, है ना, उसके साथ ही आप हैंड रिटर्न लो, जो भी नोट्स आपको चाहिए वो आपको वहाँ पर उपलब्ध हो जाएंगे। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you so much video को लास्ट तक देखने के लिए।